नमस्कार दोस्तों, यदि आप जनवरी 2024 के अंदर कुल्लू और manali लाइव स्नोफॉल देखने के लिए जाना चाहते हैं तो आपके मन में कई सारे सवाल उठ रहे होंगे। हमें टूर पैकेज लेकर के जाना चाहिए कि विदाउट टूर पैकेज सस्ता रहेगा? कौन सी ऐसी ट्रैवल कंपनी है जो आपको बिना किसी धोखाधड़ी के कुल्लू और manali का बेस्ट रेट्स पर टूर पैकेज प्रोवाइड कर सकती है? इसके साथ-साथ क्या हमें छोटे बच्चों को अपने साथ लाइव स्नोफॉल के दिनों में ले जाना चाहिए? कौन सा सीजन बेटर रहेगा लाइव स्नोफॉल देखने के लिए? क्या manali इस समय सेफ रहेगा? ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। इसके साथ ही आपको manali का सबसे सस्ता वेरीफाइड ट्रैवल कंपनी के माध्यम से एक ऐसा टूर पैकेज बताऊंगा जिसको कई हजार मेरे व्यूअर और सब्सक्राइबर्स बुक करवा चुके हैं। यदि आप भी बिना किसी हेजिटेशन के बुक करवाना चाहते हैं तो देखिए इस वीडियो को लास्ट तक। और हाँ दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें। इसी तरह के कंटेंट में आपके लिए इंडिया और इंटरनेशनल के अलग-अलग कोने से लेकर के ytbharat पर आता रहता हूं। तो आइए शुरू करते हैं सबसे पहले आज का वीडियो। फ्रेंड्स, यदि आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि टूर पैकेज लेकर के जाना चाहिए, विदाउट टूर पैकेज लेकर के जाना चाहिए, तो मैं आपको क्रिस्टल क्लियर बता देता हूं, एक टूर पैकेज आपको सस्ता पड़ता है, अच्छा पड़ता है, बिना किसी हेडेक के पड़ता है। और अगर आपने वेरीफाइड ट्रैवल कंपनी जैसी ytbharat की 5 वेरीफाइड ट्रैवल कंपनियां हैं, इनके माध्यम से अगर टूर पैकेज बुक करवा लिया तो आपकी मनी भी सेफ है, एक्सपीरियंस भी बेस्ट है, सबसे सस्ते दामों पर आपको पैकेज भी प्रोवाइड करा जा रहा है बिना किसी टेंशन के। अगर आप कोई बिना टूर पैकेज के जाते हैं तो आपको रेट्स भी महंगे पड़ते हैं, टेंशन भी बनी रहती है और जो एक्चुअल मजा है आपके ट्रिप का वो लगभग आधा रह जाता है। तो दोस्तों, आप लोग डिसाइड कर लीजिए कि आपको टूर पैकेज लेकर के जाना है या विदाउट टूर पैकेज लेकर के जाना है। Choice is yours. दोस्तों, यदि आप छोटे बच्चों की बात करें और स्नोफॉल में ले जाने के बारे में उनको सोच रहे हैं तो 5 साल से अगर आप कम के बच्चों को अपने साथ ले जा रहे हैं तो खास करके उनका ध्यान रखिए। कोल्ड से बचाने के लिए अच्छे गर्म कपड़े पहना करके उन्हें ले जाएं और ज़्यादा स्नोफॉल में लेकर के उन्हें बाहर ना निकलें। आप होटल के अंदर रह करके बाहर से स्नोफॉल का आनंद उठा सकते हैं, लेकिन यदि आप आउटसाइड उनको ले जाना चाहते हैं तो 2 साल से कम उम्र के बच्चों को तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता कि manali में दिसंबर एंड से लेकर के और जनवरी एंड तक आप ले जाएं। आप अगर चाहते हैं कि 3 साल से 5 साल के बच्चों को ले जाना तो अच्छे आप गर्म कपड़े पहना करके उन्हें बाहर भी घुमा सकते हैं लाइव स्नोफॉल के दौरान में। नाउ फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं कि कौन से इस टाइम के अंदर सबसे अच्छी स्नोफॉल पड़ने वाली है। तो दोस्तों, जनवरी के 15 के बाद से लेकर के और जनवरी एंड तक आपको बहुत ज़बरदस्त स्नोफॉल देखने को मिल सकती है manali के अंदर।
इस समय पर अपनी कार के थ्रू, अपनी बाइक के थ्रू मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप manali साइड में ट्रैवल करें। आप वॉल्वो बस के थ्रू सफ़र कर सकते हैं और इसके बाद अगर आप सोलांग वैली जा रहे हैं, अटल टनल जा रहे हैं, तो जब बहुत भारी स्नोफॉल पड़ जाएगी तो आपको वहां पर फोर बाई फोर को हायर करके जाना पड़ेगा। इसके साथ साथ दोस्तों, सबसे अच्छा टाइम टूर पैकेज को बुक करवाने का 5 जनवरी 2024 के बाद रहने वाला है। तब टूर पैकेज के रेट्स भी कम हो जाएंगे और इसी सेम टूर पैकेज को आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, जिसकी वैलिडिटी 6 जनवरी 2024 से शुरू होकर के 15 अप्रैल 2024 के बीच में रहने वाली है। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर कोई भी सवाल आपका रह गया तो वीडियो पर कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। इस टूर पैकेज को बुक करवाने के लिए वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में मैंने ट्रैवल कंपनी का नंबर दे दिया है। मोस्ट ट्राइड टेस्टेड कंपनियां केवल आपको ytbharat पर मिलती हैं, जहां पर आपका 100% मनी सेफ है, जहां पर आपको बेस्ट सर्विस प्रोवाइड करी जाती है कम से कम दामों पर। और दोस्तों, ytbharat के पास जो होटल की फ्लीट है वो आपको किसी भी अदर ट्रैवल कंपनी के पास देखने को नहीं मिलेगी। आइए शुरू करते हैं। स्टैंडर्ड पैकेज अगर आप लेकर के जा रहे हैं manali के अंदर तो आपको होटल विक्रांत इन, अनुपम कॉटेज या इससे सिमिलर 3 नाइट्स का दिया जाएगा। टोटल पैकेज की कॉस्ट होगी मात्र पाँच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो दोस्तों, बहुत कम ये कॉस्ट आपकी होने वाली है। अब हम लोग बात कर लेते हैं, अगर आप डिलक्स पैकेज लेकर जाते हैं जिसमें dream weaver, Aarti villa, four season cottage या इससे सिमिलर 3 नाइट का पैकेज दिया जाएगा तो कॉस्ट होगी सात हजार चार सौ निन्यानवे रुपये पर पर्सन। ये नेट कॉस्ट है। प्रीमियम पैकेज की बात करें, Devlok, white hill resort, Vyas Vatika या इससे सिमिलर पैकेज की कॉस्ट है आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये पर पर्सन। अगर आप हनीमून इंक्लूजन लेते हैं जिसमें candle light dinner, flower bed decoration या केक रहेगा, पंद्रह सौ रुपये आपको बस एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। पैकेज में क्या-क्या इंक्लूडेड है? ब्रेकफास्ट मिलेगा, 3 डिनर मिलेंगे होटल्स के अंदर, ऑल साइट सीइंग आपकी एसी कैब के थ्रू रहने वाली है और एसी जो है वो हिल एरिया में रन नहीं करता है। Accommodation in hotel 3 night के लिए रहेगा जो भी आप चूज करते हैं। All applicable transport and hotel taxes इसमें इंक्लूडेड है। All toll tax, parking, fuel and driver allowance included है। दिल्ली से manali और वापस दिल्ली की वॉल्वो बस की टिकट इसमें इंक्लूडेड है। अब बात कर लेते हैं इस पैकेज में क्या-क्या इंक्लूडेड नहीं है। कोई भी air fare, train fare, overland journey जो हमने नहीं बताई वो इंक्लूडेड नहीं है। Guide, entry fees, boating, Rohtang pass entry, elephant ride, horse ride, किसी भी तरह की एक्टिविटी इसमें इंक्लूडेड नहीं है। कोई पर्सनल टाइप का खर्चा, कोई मेडिकल, कोई रेस्क्यू इवैक्यूएशन जो मिसहैपनिंग पर होता है वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। कोई एनी अदर थिंग जो पैकेज में नहीं बताई वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। सर्दियों में आपको रूम हीटर लेना होता है, उसका चार्ज इसमें इंक्लूडेड नहीं है। एक्टिविटीज़ जो भी आप करते हैं सोलांग वैली में, कोई भी आप करते हैं कुल्लू में, वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। फोर बाई फोर कार जो स्नोफॉल के दिनों में आपको लेनी पड़ती है, हायर करनी पड़ती है, वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। जीएसटी बिल लेंगे तो 5% एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं डे वाइज आइटनरी के बारे में।
बहुत ध्यान से देखिएगा। डे वन पर आप निकलेंगे दिल्ली से manali, पिकअप होगा दिल्ली के वॉल्वो बस स्टैंड से, जो आर के आश्रम या मजनू का टीला रहता है। आर के आश्रम नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के पास, मजनू का टीला आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी के नॉर्थ कैंपस या कश्मीरी गेट बस अड्डे के पास पड़ता है। रिक्शे से दीजिए पचास रुपये, आप पहुंच जाएंगे। इवनिंग में manali की वॉल्वो बस पकड़िए, सेमी स्लीपर, मल्टी एक्सल, कंबल दिया जाएगा, 500 एम एल की वाटर बॉटल दी जाएगी, मीटिंग पाउच दिया जाएगा, एसी चलता है गर्म आपका बस के अंदर। ये सब सुविधाएं आपको बस के अंदर मिलती हैं। कुछ लोग सवाल करते हैं कि यहाँ पे आपको स्लीपर बस मिलती हैं कि नहीं मिलती हैं। दोस्तों, manali के रूट पर दिल्ली से कोई भी स्लीपर बस अलाउ नहीं है। वॉल्वो मल्टी एक्सल होती है, सेमी स्लीपर होती है, पुश बैक सीट्स होती हैं, आराम से बैठ करके आप जा सकते हैं। USB charging, reading light, power AC सब कुछ इसमें मिलता है। बड़ा आरामदायक सफ़र रहता है। कहाँ कहाँ से होते हुए जाती है? दिल्ली से चढ़ती है करनाल बाईपास, सोनीपत, पानीपत, कुरुक्षेत्र, अंबाला, चंडीगढ़, उसके बाद अगले दिन मंडी, कुल्लू और manali ये आपकी पहुंचती है। आपको दो हॉल्ट मिलते हैं, पहला कुरुक्षेत्र के अंदर मिलेगा डिनर के लिए और दूसरा अगले दिन सुबह मिलेगा आपका मंडी, जो आप ब्रेकफास्ट या फ्रेश हो सकते हैं। डे टू के बारे में बात कर लेते हैं। डे टू पर आपकी manali की लोकल साइट सीइंग रहती है। सुबह सुबह manali आप पहुंचिए, चेक इन करिए, रूम के अंदर रिलैक्स हो जाइए। उसके बाद निकल जाइए दो बजे के आसपास, आपका ड्राइवर पिकअप करेगा, आपको घुमाने ले जाएगा हडिम्बा देवी टेम्पल, पडोगार पगोडा आर्किटेक्चर पंद्रह सौ तिरपन में बना हुआ, यहाँ पर आप घूमिए। उसके बाद जाएंगे Van Vihar club house, Tibetan monastery, Tibetan temple, Vashisht temple, इन सब जगहों पर घूम करके आएंगे होटल में, डिनर करेंगे और ओवरनाइट स्टे करेंगे। डे थ्री पर आप निकलेंगे स्नो पॉइंट, जिसे हम सोलांग वैली के नाम से जानते हैं। ज़बरदस्त आपको स्नोफॉल यहाँ पर देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप अपनी ऑन कॉस्ट पे snow scooter skiing, parachuting, paragliding, zorbing, ropeway ride, tyre ride, बहुत कुछ कर सकते हैं अपनी ऑन कॉस्ट पे। वापस आइए पूरा दिन घूमने के बाद return back to the hotel, dinner करिए, ओवरनाइट स्टे करिए। डे फोर पर आप जाएंगे कुल्लू, नग्गर या मणिकरण, जो भी आप चूज़ करते हैं। मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करिए, रेडी हो जाइए कुल्लू के लिए। यहाँ पर आप रिवर राफ्टिंग कर सकते हैं, पैराग्लाइडिंग कर सकते हैं, हॉट बैलून कर सकते हैं, जिप लाइन कर सकते हैं अपनी ऑन कॉस्ट पर। इसके बाद चाहें तो मणिकरण गुरुद्वारा जा सकते हैं, बाबा जी के दर्शन कर सकते हैं, रास्ते में कसोल पड़ेगा, उसका आउटर भी देख सकते हैं। वापस आइए, डिनर करिए, ओवरनाइट होटल में आराम करिए manali के अपने। अब दोस्तों बात लेते हैं डे फाइव के बारे में। इस दिन बैक टू द दिल्ली आपका सफ़र होने वाला है। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करिए, चेकआउट कर दीजिए होटल से, निकल जाइए माल रोड पर। यहाँ पे कुछ फैमिली फ्रेंड के लिए शॉपिंग कर सकते हैं, यहाँ के रेस्टोरेंट में आप लंच कर सकते हैं। वॉल्वो बस पकड़िए चार बजे, निकल जाइए दिल्ली के सफ़र पर और अगले दिन डे सिक्स पर आप पहुँचेंगे दिल्ली। इस तरह से आपका टूर एंड हो जाता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी वीडियो पर कमेंट करके आप पूछ भी सकते हैं। और इंडिया के सबसे सस्ते दाम केवल आपको ytbharat पर ही देखने को मिलते हैं।
कई मेरे हज़ार व्यूअर्स इन पैकेजों को बुक करवा चुके हैं, उनमें से आप एक बनना चाहते हैं तो आपका बहुत बहुत वेलकम है। किसी भी जानकारी के लिए ट्रैवल कंपनी को संपर्क करें। वीडियो के टाइटल डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दिया है। मिलता हूं मैं अगले वीडियो में। अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए YTBharat चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।